नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक में हम सबसे पहले बात करेंगे पशुपालन अवसंरचना की। हाल ही में पशुपालन अवसंरचना विकास निधि अर्थात animal husbandry infrastructure development fund AHIDF के कार्यान्वयन के लिए दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। पंद्रह हजार करोड़ रुपए का AHIDF सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्यमों और निजी कंपनियों को प्रसंस्करण गतिविधियों और मूल्य संवर्धन अवसंरचना में उनकी भागीदारी के लिए उन्हें प्रोत्साहन और सहायता प्रदान करेगा। इसे आत्मनिर्भर भारत पैकेज के तहत घोषित किया गया है। आइए अब इसके मुख्य दिशा निर्देशों को समझते हैं। इसका उद्देश्य दुग्ध और मांस प्रसंस्करण क्षमता और उत्पाद विविधता में वृद्धि करना है। इसके साथ बाजार तक अधिक पहुँच प्रदान करना, निर्यात और उद्यमशीलता को बढ़ावा देना इसका उद्देश्य है। मुख्य पात्र संस्थाएँ किसान उत्पादक संगठन, एमएसएमईज, गैर लाभकारी कंपनियाँ, निजी कंपनियाँ और व्यक्तिगत उद्यमी हैं। कार्यान्वयन एजेंसी पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन विभाग होगी। एलिजिबल एक्टिविटीज डेयरी प्रसंस्करण, मूल्यवर्धित डेयरी उत्पादों का विनिर्माण और मांस प्रसंस्करण है। परियोजना की कुल लागत का 10% हिस्सा लाभार्थियों द्वारा उपलब्ध कराया जाएगा और शेष 90% हिस्सा अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों द्वारा ऋण के रूप में प्रदान किया जाएगा। पात्र लाभार्थियों को 3% ब्याज अनुदान प्रदान किया जाएगा। पात्र परियोजनाओं को ऋण गारंटी प्रदान की जाएगी। नाबार्ड द्वारा प्रबंधित 750 करोड़ रुपए की एक ऋण गारंटी फंड की स्थापना की जाएगी। भूमि के अधिग्रहण के लिए ऋण प्रदान नहीं किया जाएगा। पात्र संस्थाओं को वैधानिक स्वीकृति प्राप्त करने के लिए उत्तरदायी बनाया गया है। इससे दुग्ध प्रसंस्करण के वर्तमान 20 से 25% हिस्से को बढ़ाकर 40% तक किया जा सकता है। इसके साथ ही 35 लाख लोगों के लिए प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से आजीविका सृजित हो सकेगी। अगली खबर ई कॉमर्स से संबंधित है। भारत ने ई कॉमर्स कंपनियों पर आरोपित समकारी लेवी का बचाव किया है। ई कॉमर्स कंपनियों पर भारत ने आरोपित समकारी लेवी के विरुद्ध संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा यूएस ट्रेड एक्ट की धारा 301 के तहत प्रारंभ की गई जाँच पर प्रतिक्रिया देते हुए भारत ने अपना पक्ष स्पष्ट किया है। समकारी लेवी दरअसल भारत में स्थायी प्रतिष्ठान के बिना सेवा प्रदान करने वाली अनिवासी ई कॉमर्स कंपनियों पर लागू एक प्रत्यक्ष कर है। ऐसी अनिवासी कंपनियों द्वारा जब डिजिटल विज्ञापन सेवाओं के लिए कोई भुगतान प्राप्त किया जाता है और यदि वह राशि एक वर्ष में एक लाख रुपए से अधिक हो तो उस पर 6% की दर से समकारी लेवी का आरोपण किया जाता है।
अप्रैल 2020 से ई कॉमर्स ऑपरेटरों पर भी दो प्रतिशत की दर से समकारी लेवी आरोपित की जा रही है। समकारी लेवी को लेकर भारत ने अपना पक्ष स्पष्ट किया है। भारत ने कहा कि समकारी लेवी गैर भेदभावपूर्ण है और यह भारत में स्थायी प्रतिष्ठान से रहित सभी अनिवासी ई कॉमर्स ऑपरेटरों पर लागू है। समकारी लेवी के लिए कर की दर अत्यंत कम है। साथ ही छोटे वैश्विक ई कॉमर्स ऑपरेटरों को इससे छूट प्रदान की गई है। समकारी लेवी विश्व व्यापार संगठन के नियमों के अनुरूप है। यदि संयुक्त राज्य अमेरिका को ऐसा प्रतीत होता है कि ये बहुपक्षीय व्यापार नियमों के विरुद्ध है तो उसे एक पक्षीय कदम उठाने की बजाय डब्ल्यूटीओ के समक्ष इस मुद्दे को प्रस्तुत करना चाहिए। समकारी लेवी एक प्रकार से आधार शरण और लाभ हस्तांतरण के विरुद्ध अतिरिक्त रक्षोपाय के रूप में है। ये निष्पक्षता, स्वस्थ प्रतिस्पर्धा और सरकारों की क्षमता का उपयोग सुनिश्चित करता है। आपको बता दें कि जब बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ किसी देश के नियम कानून में विद्यमान कमियों का लाभ उठाते हुए अपने लाभ को अल्प कर व्यवस्था वाले देश में स्थानांतरित करती हैं तो उसे आधार शरण और लाभ हस्तांतरण कहा जाता है। अगली खबर डेटा एकत्रीकरण पर गोपाल कृष्णन समिति की रिपोर्ट पर आधारित है। दरअसल गैर व्यक्ति डेटा यानी नॉन पर्सनल डेटा से संबंधित विभिन्न मुद्दों का अध्ययन करने और इसके विनियमन पर विशिष्ट सुझाव प्रदान करने के लिए ये समिति गठित की गई थी। नॉन पर्सनल डेटा को डेटा के ऐसे समुच्चय के रूप में परिभाषित किया जाता है जिसमें व्यक्तिगत पहचान योग्य सूचना नहीं होती है। ऐसे डेटा को देखकर अथवा उसका विश्लेषण करके किसी भी व्यक्ति या जीवित व्यक्ति की पहचान नहीं की जा सकती है। गोपाल कृष्णन समिति की रिपोर्ट के मुख्य बिंदु। रिपोर्ट के तहत नॉन पर्सनल डेटा को तीन श्रेणियों में विभाजित किया गया है। पहली है सार्वजनिक एनपीडी यानी नॉन पर्सनल डेटा। सरकारों और उनकी एजेंसियों द्वारा एकत्रित या सृजित डेटा को सार्वजनिक एनपीडी कहते हैं, जैसे भूमि का रिकॉर्ड, सार्वजनिक स्वास्थ्य की जानकारी आदि। दूसरी है सामुदायिक एनपीडी यानी नॉन पर्सनल डेटा। इसके अंतर्गत ऐसे डेटा को सम्मिलित किया जाता है जो उन लोगों के समुच्चय के बारे में जानकारी रखता है जिनकी समान भौगोलिक अवस्थिति, धर्म, नौकरी या अन्य सामान्य सामाजिक हित होते हैं। उदाहरण के लिए नगर निगमों, विद्युत कंपनियों आदि द्वारा एकत्र किए गए डेटा समुच्चय। तीसरा प्रकार होता है निजी एनपीडी यानी निजी नॉन पर्सनल डेटा। ऐसा डेटा जो व्यक्तियों द्वारा सृजित किया जाता है, इसे निजी एनपीडी कहा जाता है। गोपाल कृष्णन समिति द्वारा दिए गए प्रमुख सुझाव। राष्ट्रीय सुरक्षा या सामरिक हितों के आधार पर गैर व्यक्तिगत डेटा की संवेदनशीलता और किसी सामूहिक क्षति के जोखिम आदि का आकलन करना। इस रिपोर्ट में एनपीडी के उपयोग और अनामिकता के लिए सहमति की आवश्यकता के संबंध में सुझाव दिया गया है। नॉन पर्सनल डेटा परिवेश में हितधारकों और उनकी भूमिका को परिभाषित किया गया है, जैसे data custodian, data principal, data trustees आदि को परिभाषित किया गया है।
विनियामक शक्तियों से युक्त एक गैर व्यक्तिगत डेटा प्राधिकरण का गठन करना आदि। अगली खबर स्थानीय निकायों को सहायता अनुदान प्रदान करने से संबंधित है। वित्त मंत्रालय द्वारा ग्रामीण स्थानीय निकायों यानी रूरल लोकल बॉडीज आरएलबीज के लिए सहायता अनुदान जारी किया। ये सहायता अनुदान पंद्रह हजार एक सौ सत्तासी दशमलव पचास करोड़ रुपए का है, जो वित्त वर्ष 2020-21 के लिए पंद्रहवें वित्त आयोग द्वारा अनुशंसित सशर्त अनुदान का हिस्सा है। इसका उपयोग आरएलबीज द्वारा विभिन्न विकासात्मक कार्यों को पूर्ण करने के लिए किया जाएगा। पंद्रहवें वित्त आयोग ने वित्त वर्ष 2020-21 के लिए अपनी अंतरिम रिपोर्ट में आरएलबीज हेतु साठ हजार सात सौ पचास करोड़ रुपए के आवंटन की अनुशंसा की थी। ये आरएलबीज के लिए किसी एक वर्ष में वित्त आयोग द्वारा अनुशंसित सर्वाधिक आवंटन है। दरअसल पंद्रहवें वित्त आयोग ने पांचवी और छठी अनुसूची के अंतर्गत आने वाले क्षेत्रों के पारंपरिक निकायों सहित पंचायती राज के सभी स्तरों के लिए दो रूपों में सहायता अनुदान की अनुशंसा की है। इस सहायता अनुदान का 50 प्रतिशत हिस्सा मूल अनुदान के रूप में होगा। मूल अनुदान शर्त रहित होते हैं, अतः आरएलबीज द्वारा इन्हें वेतन या अन्य संस्थापन व्यय को छोड़कर स्थानीय आवश्यकताओं के अनुरूप उपयोग में लाया जा सकता है। इस सहायता अनुदान का 50 प्रतिशत हिस्सा सशर्त अनुदान के रूप में होगा। इस अनुदान का उपयोग स्वच्छता और खुले में शौच मुक्त ओडीएफ स्थिति को बनाए रखने और पेयजल की आपूर्ति, वर्षा जल संग्रहण और जल पुनर्चक्रण जैसी मूल सेवाओं के लिए किया जाना है। ये अनुदान पंचायतों के सभी स्तरों को वितरित किए जाएंगे और पंद्रहवें वित्त आयोग ने इसके लिए मानक निर्धारित किए हैं, जैसे ग्राम या ग्राम पंचायतों के लिए 70 से पिचासी प्रतिशत राशि, प्रखंड या मध्यवर्ती पंचायतों के लिए 10 से 25 प्रतिशत राशि, जिला या जिला पंचायतों के लिए 5 से 15 प्रतिशत राशि। द्विस्तरीय प्रणाली वाले राज्यों में ग्राम या ग्राम पंचायतों के लिए 70 से पिचासी प्रतिशत राशि और जिला या जिला पंचायतों के लिए 15 से 30 प्रतिशत राशि। अगली खबर संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन के बीच विभिन्न मुद्दों पर बढ़ते तनाव को लेकर है। संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन के बीच कई मुद्दों पर तनाव बढ़ता जा रहा है, जैसे दक्षिण चीन सागर में प्रादेशिक विवाद। हाल ही में दक्षिण पूर्व एशियाई देशों का समर्थन करते हुए अमेरिका ने ये घोषणा की है कि वो दक्षिण चीन सागर में संसाधनों पर चीन की एक पक्षीय कार्रवाई या दावे को अवैध घोषित करेगा। उल्लेखनीय है कि दक्षिण चीन सागर में फिलीपींस, वियतनाम, चीन, ब्रुनेई, ताइवान और मलेशिया ने अतिव्यापी प्रादेशिक दावे यानी ओवरलैपिंग टेरिटोरियल क्लेम्स किए हैं।
चीन दक्षिणी चीन सागर के 80 प्रतिशत से भी अधिक भाग पर अपना दावा करता है। साथ ही अपने दावे की पुष्टि के लिए भौगोलिक चिन्ह के रूप में नाइन डैश लाइन का उपयोग करता है। इसलिए चीन ने अमेरिका के इस वक्तव्य पर कड़ा विरोध प्रकट किया है। संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन के बीच हांगकांग का मुद्दा भी तनाव की एक वजह है। हांगकांग के लिए चीन का नया कानून, ये हांगकांग के लिए राष्ट्रीय सुरक्षा कानूनों का प्रारूप तैयार करने के लिए चीन को सशक्त बनाता है। इससे चीन का हांगकांग पर नियंत्रण और मजबूत हो जाएगा। अमेरिका ने हांगकांग के साथ व्यापार वरीयताओं को समाप्त कर दिया है। साथ ही ऐसे चीनी अधिकारियों, व्यवसायों और बैंकों पर प्रतिबंध आरोपित किए हैं जो हांगकांग की स्वायत्तता को प्रतिबंधित करने में चीन की सहायता करने में लगे हुए हैं। उल्लेखनीय है कि वर्ष उन्नीस के United States Hong Kong policy act के तहत संयुक्त राज्य अमेरिका हांगकांग को चीन के एक अर्ध स्वायत्त भाग के रूप में व्यापार, वाणिज्य और अन्य क्षेत्रों में चीनी मुख्य भूमि से अलग मानता था। इसके अलावा हांगकांग में मानवाधिकार के मुद्दे को लेकर भी अमेरिका ने चीन का विरोध किया है। अमेरिका ने ऐसे चीनी राजनेताओं के विरुद्ध प्रतिबंधों की घोषणा की है जो शिनजियांग प्रांत में मुस्लिम अल्पसंख्यकों के मानवाधिकारों के हनन के लिए जिम्मेदार हैं। चीन ने इसके प्रतिक्रिया स्वरूप शीर्ष अमेरिकी अधिकारियों पर वीजा प्रतिबंध आरोपित किए हैं। आइए अब बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों पर। भारत का व्यापार अधिशेष 18 वर्षों के बाद पहली बार जून 2020 में भारत ने 790 मिलियन डॉलर का व्यापार अधिशेष दर्ज किया है। कोविड 19 ने निर्यात और आयात यानी कमजोर वैश्विक मांग और कमजोर घरेलू मांग दोनों को प्रभावित किया है। हालांकि निर्यात के अंतर्गत लौह अयस्क, कृषि और खाद्य उत्पादों, रसायनों और औषधियों की मांग में सुधार दिखाई दे रहा है। गैर तेल और गैर स्वर्ण वस्तुओं के आयात में भी कमी आई है। साथ ही भारत के व्यापार संतुलन को नकारात्मक रूप से प्रभावित करने वाले मुख्य कारकों जैसे पेट्रोलियम, स्वर्ण और इलेक्ट्रॉनिक्स के आयात में गिरावट आई है। इस व्यापार अधिशेष के कारण जून तिमाही में चालू खाता अधिशेष की स्थिति में पहुंच जाएगा, जो संभवतः रुपए के मूल्य को मजबूत करेगा। चट्टोग्राम पत्तन से होते हुए कोलकाता बंदरगाह से अगरतला तक प्रथम कंटेनर पोत। ये भारत और बांग्लादेश के बीच संपन्न उस समझौते के अंतर्गत हुआ है जिसके तहत भारत के पारगमन कार्गो की आवाजाही के लिए चट्टोग्राम और मोंगला पत्तनों के उपयोग की अनुमति दी गई है। ये बांग्लादेश के माध्यम से उत्तर पूर्वी क्षेत्र को जोड़ने के लिए अपेक्षाकृत छोटा मार्ग प्रदान करेगा। भारत बांग्लादेश के बीच पोत परिवहन और अंतर्देशीय जलमार्गों के माध्यम से व्यापार को बढ़ावा देने के लिए कई प्रयास किए गए हैं, यानी protocol on inland water transit and trade के तहत छह मौजूदा पोर्ट्स ऑफ कॉल के अलावा हाल ही में दोनों देशों ने पांच और पोर्ट्स ऑफ कॉल जोड़े हैं। अंतर्देशीय जलमार्गों के तलकर्षण यानी ड्रेजिंग ऑफ इनलैंड वाटरवे का कार्य एक समझौता ज्ञापन के तहत जारी है। क्रूज सेवाओं की भी शुरुआत की गई है।
जयगांव अहले व्यापार मार्ग, ये भारत और भूटान के बीच शुरू किया गया एक नया व्यापार मार्ग है। ये व्यापार मार्ग पश्चिम बंगाल के जयगांव को भूटान स्थित अहले से जोड़ता है। इसके माध्यम से वस्तुओं का सुगम व्यापार संभव हो सकेगा और दक्षिण एशिया में चीनी घुसपैठ के परिदृश्य में उपक्षेत्रीय सहयोग को मजबूत किया जा सकेगा। भारत में मातृ मृत्यु दर सैंपल रजिस्ट्रीकरण प्रणाली यानी सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम के अनुसार भारत में एमएमआर यानी मैटरनल मॉर्टेलिटी रेशियो 122 से कम होकर 2016-18 में 113 हो गई। मातृ मृत्यु दर प्रति एक लाख जीवित जन्मों पर मातृ मृत्यु की संख्या है। WHO के अनुसार गर्भावस्था या इसके प्रबंधन से संबंधित किसी भी कारण से गर्भावस्था के दौरान या गर्भावस्था की समाप्ति के 42 दिनों के भीतर महिला की मृत्यु को मातृ मृत्यु माना जाता है। भारत में उच्च एमएमआर वाले राज्य हैं असम, जहां मातृ मृत्यु दर 215 है, उत्तर प्रदेश में एक सौ सत्तानवे और मध्य प्रदेश में 173 मातृ मृत्यु दर है। वहीं निम्न एमएमआर वाले राज्य हैं केरल, जहां एमएमआर 43 और तेलंगाना, जहां पर एमएमआर तिरसठ है। स्कूल प्रमुखों और शिक्षकों की समग्र प्रगति के लिए राष्ट्रीय पहल Nishtha, national initiative for school heads and teachers holistic advancement. हाल ही में कोविड 19 महामारी के कारण ऑनलाइन निष्ठा कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी। समग्र शिक्षा योजना के तहत प्रारंभ की गई निष्ठा पहल एकीकृत शिक्षक प्रशिक्षण के माध्यम से स्कूल शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार के लिए एक क्षमता निर्माण कार्यक्रम है। इसका उद्देश्य शुरुआती स्तर पर स्कूल के सभी शिक्षकों और प्रधानाध्यापकों की क्षमता का निर्माण करना है। इसका लक्ष्य 42 लाख शिक्षकों को प्रशिक्षित करना है। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का बयानवेवां स्थापना दिवस। आईसीएआर कृषि अनुसंधान और शिक्षा विभाग के तहत एक स्वायत्त संगठन है। इसे कृषि पर रॉयल कमीशन की रिपोर्ट में की गई अनुशंसा के आधार पर वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत एक पंजीकृत सोसाइटी के रूप में स्थापित किया गया था। ये संपूर्ण देश में बागवानी, मत्स्य पालन और पशु विज्ञान सहित कृषि क्षेत्र में अनुसंधान एवं शिक्षा के समन्वय, मार्गदर्शन और प्रबंधन के लिए सर्वोच्च निकाय है। इसने भारत में कृषि में हरित क्रांति और उत्तरवर्ती विकास को आगे बढ़ाने में अग्रणी भूमिका निभाई है।
वुली व्हाइट फ्लाई ये कैरिबियन मूल का एक आक्रामक विदेशज कीट है जो विभिन्न प्रकार के खाद्यों का भक्षण करता है। इसका प्रसार कैरिबियन द्वीप से संक्रमित नवांकुर पादपों के परिवहन के माध्यम से हुआ है। वर्ष 2019 में ये केरल के कोझिकोड जिले, कर्नाटक के रामनगर, मंड्या और बेंगलुरु ग्रामीण जिलों और तमिलनाडु के कोयम्बटूर जिले में अमरूद के बागानों में देखा गया था। हाल ही में दो प्रकार की लेडी बर्ड बीटल की खोज की गई है, जो इस कीट के विरुद्ध जैविक हथियार के रूप में कार्य कर सकती है। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।